आज 19 मार्च 2020 है और बिस्पतिवार का दिन शरी विकमी समवत 2076 है और शक समवत 1941 चैतर मार्च चल रहा है और क्रिश्न पक्षी एक आदशी तिति है देर रात 6 बजे तक और उसके बाद दौद दौद अधिशी तिति है उत्तर अशार नक्षत्र है तो फहर 2 बज कर 49 मिनिट अज पाप मोचनी एक आदशी है स्मार्ट वैशनों के लिए आज 19 मार्च 2020 को नाम कर अंसकार का मूरत है सुबे 6 बज कर 20 मिनिट से रात 8 बज कर 20 मिनिट तक और मशीन वी और वहान खरीदने का मूरत है दुपहर 2 बज कर 49 मिनिट से रात 10 बज कर 40 मिनिट मेश राशी वाल सही रूप से इस्तिमाल करने के लिए भी आपके मन में कई तरह के सपने हैं व्रिशब राशीवाले अपनी कारेशमताओं से अपना लाब बनाएंगे तो उसे संभालना भी असान हो जाएगा और अगर किसी की मदद से अपनी जिंदगी की जुरुतों को पूरा करना चाहे और जो भी उपलब्धियों का दौर बने उसमें लोगों से जुड़कर भी नई योजनाए बनाई जा सकती हैं काम से जो भी लाब बने उसे वापस अपने काम में लगाने की भी इच्छा हो सकती है आपके मन में क्या करना चाहे समने रोज मर्णा की रुकावटों को लेकर अपने मन को उचाट करते चले जाने से बचना होगा पर उन रुकावटों को संभालने के लिए पैसा भी लगता चला जाएगा और इसी चीज से बच कर निकल जाने की जुरूर्ण को पैसे से जुड़े फैसले बहुत ध्यान पूरोग करने होगे एक और तो पैसे की जुर इसलिए अपनी विनमर्ता बनाते हुए ही आपको अपनी जिन्दगी के फैसले करने होगे ताके आपसी तालमेल भी बना रहे हैं सिंग राशिवाले ही समझ लें कि अगर लोग आपसे नाराज है तो उसमें कुछ हद तक आपकी भी गलती रहे हैं जिस वज़े से आपने अपने हालात को सही रूप से संभाला ही नहीं है किसी विस्तिती में अपनी गलतीों पर नजर रखने की जिरूद पढ़ती है क्या करना चाहिए समोगा अपने मन को उचाट करते चले जाने से बचना होगा ताके किसी भी तरह के तकरार से भी बचा जा सके मुश्किले हम सब के लिए बनी पर मुश्किलों की वज़े से दुखी होते चले जाने से भी नुकसान ही होता है कन्या राशिवाले ही समझ ले कि जिन्दगी की मुश्किलें कभी अपनी वज़े से बनती है कभी दूसरों की वज़े से बनती है पर कारण कोई भी क्यो ना हो, ये मुश्किल भरा संद है, जिसमें कोई ना कोई छोटी बात भी आपकी परिशानी का कारण बनती चली जाए, इसलिए भी संभल कर चलने की ज़ूरा है, क्या करना चाहिए संद है, किसी प्यार कर रिष्टे की और आपका जुकाव बहुत है, पर आपके फैसलों में गलती हो सकती है, अपने नजरिये को कुछ ऐसा बनाना होगा कि आप दूसरों की बात को भी समझ पाएं, रिष्टों की अच्छाई बनाय रखने के लिए इस समय ये बहुत ज़रूरी होगा, तो लाराशी वाले लोगों की मदद करना चाह रहे हैं, पर लोग अपने ही हित का सोच रहे हैं, इसी वज़े से कई ऐसी बाते उबर रहे हैं, जो आपको परिशान ही कर रहे हैं, घर परिवार में सुख और सुकून होने के बावजूद, ये समय आपकी चिंताओं को बढ़ाता हुआ ही नजर आ रहा है, क्या करनाची समून, कामक आज के शेतर में कुछ न कुछ नया पन लाने के कोशिश करनी होगी, आपकी अच्छाई हार रूप से बनी होगी, और आप अपनी बात लोगों को कह सकते हैं, जो उने समझ भी आए, इसलिए भी अपनी शमताओं को निखारने का अच्छा समय है, धनू राशिवाले ही और आपसी तालमेल के रूप में खुशियां बनाई जा सकते हैं, मकर आशिवालों के सामने कई तरह की रुकावते हैं, जिस वज़े से आपकी कोशिशें भी बिखरी पड़ी हैं, बहुत मेहनत करने के बावजूद आपको फिर भी कई तरह की चीज़ों को संभालने के लि लोग भी आपके लिए हर तरह से मददगा, इसी अच्छाई के चलते हैं, आप किसी ना किसी रूप से लापरवा भी होते चले जाते हैं, क्या करना चीज़ समयों? उत्तेजित होते चले जाने से बचना होगा, ताके आप अपने फैसले सही रूप से ले सकें, जब लाप हुआ हो, तो खर्चा करना भी अच्छा लगता है, और खर्चे और नुक्सान का अंतर समझ लेना बहुत ज़रूरी होता है, मीन राशी वालों को लोगों की आलोचना से भी बहुत कुछ सीखने का मौका मिल सकता है, और अपनी गलतियों को सुधार कर आप अपने लिए सही रास्ता जुन सकते हैं, हर चीज में कोई न कोई छुपी हुए अच्छाई भी हो सकती है, क्या करना चाहिसे हैं, आपकी मेहनत आपकी आर्थिक स्थिती को बढ़ावा देने का काम कर सकती है, इसलिए उस मेहनत को तराश लेने की जरूरूरत है